हलो फ्रेंट्स रिव्य ब्रदस फेमिली में आप सभी का स्वागत है जी हां दोस्तों सबसे पहले तो मैं खिलारी कुमार को दिल से सेल्जूट करना चाहूंगा और मैं आपको बताना चाहूंगा कि वह एक और वायोपिक में नजर अब आ सकते हैं यहां दोस्तों वह किसकी वायोपिक है इसके बारे में आज हम इस वीडियो में चर्जा करेंगे तो मेरी प्लीज इस एक्साइटिंग वीडियो को आप एंड तक देखना तो अपनी वीडियो की स्टार्ट करें लेट्स स्टार्ट हलो फ्रेंट्स मैं हूँ इनित जी हां दोस्तों जब कभी भी वॉल्यूड में देशवक्ति वाली मूवी की बात होती है तो हमारी नजर में सबसे पहला नाम आता है अक्षा कुमार साब का अजयदेविगं साब का इन सबके नाम हमारे नजर सबसे पहले आते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा देशवक्ति वाली फिल्म तो इसी प्रकार से दोस्तों एक ऐसा रियूमर निकलके आया है जिए दोस्तों अभी तो मार्च मैं सूर्यवन्षी आ रही है जिसमें वो देशवक्ति वाली फिल्म कर रहे है इसी के साथ एक बहुत तगड़ा यूमर निकलके सामने आ रहा है कि उन्होंने एक देशवक्ति वाला प्रोजेक्ट भी साइन कर लिया है जी हां दोस्तों एमेस बिट्टा साफ जो की एटी एफ की चेर्मेन थे उन्हों उनके उपर बायोपिक बनाई जा रही है जिसमें अक्षा कुमार साफ हो सकते हो जो काफी तगड़ा यूमर है और काफी जादा लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं जी हां दोस्तों क्योंकि सबस्वड़ी बात क्या है कि मनिंदर मिट्टा साफ बहुत एक जो एंटी टेर्रि की बनाई जारी जिसको रिलाइंस ने जिसको मैं रहा है खरी ली है और दोस्तों आपको याद होगा आपको पता होगा पर यह उसमें अक्षा कुमार सब को सकते हैं तो अक्षाकुमार फेंस के लिए और जो बॉलिवूट के लिए बहुत बड़ी बात होगी क्योंकि हम सभी जानना चाहते हैं कि आखिर में मनिंदर सिंख बिट्टा साब ने क्या किया था और ऐसा बताया जाता है कि जो मनिंदर सिंख बिट्टा साब है वह आतंग वाप्चे कि यह मूवी कब फ्लोर पर कब इसका स्टार्ट हो जाएगा और अगर दोस्तों यह जल से जल अगर इसका रियूमर आ जाता है यह रियूमर सही हो जाता है तो मैं आपको बता दूँ एक और ब्लॉक्बस्टर फिल्म अक्षाकुमार साब करने वाले हैं और एक और देशब प्रक्रार की न्यूस चाहिए तो आप मेरे चैनल रिव्यूमर से जुड़े रहिए और अगर आपको मेरी एक खतरनाक वीडियो पसंद आती है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना प्लीज दोस्तों अक्की कुमार के लिए सब्सक्राब करना बिल्कुल ना बूलेगा ठैक्यू गाइस और जय हिन दोस्तों